नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agri Akash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं आपको छः से सात ऐसी सब्जियों के बारे में जानकारी देने वाला हूं। अगर इनको आप October-November और दिसंबर किसी भी महीने में लगाते हैं तो आप कम समय में काफ़ी अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। जो हमारी सब्जियां हैं वो दो तरह की हैं। पहले हम उन सब्जियों के बारे में बात करेंगे जो कि कम समय कम लागत में ज़्यादा मुनाफा दे सकती हैं और एक बार बुआई करके इनकी आप चार से पाँच कटाई ले सकते हैं। और उसके बाद हम दो से तीन ऐसी सब्जियों के बारे में बात करेंगे, अगर उनको आप लगाते हैं तो साठ से पैंसठ दिन के अंदर आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा पाएंगे। तो पूरी जानकारी सही विधि समझने के लिए इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। Agri Akash चैनल पे आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, हमारी सबसे पहली फसल है वो है धनिया की खेती। जी हाँ, October-November और दिसंबर के महीने में धनिया की कीमत है वो उतनी ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन इसका एक फ़ायदा ये भी होता है कि इस समय कोई रोग और समस्याएं नहीं आती हैं। अगर आप सही तरीके से इसकी एक बार बुआई कर देते हैं तो एक बार बुआई करके आप चार से पाँच कटाई ले पाएंगे और एक एकड़ में दस से पंद्रह हज़ार रुपये लगा करके एक लाख रुपए तक कमा सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि सही तरीका क्या है, किस तरीके से बुआई करें। देखिए, इस समय अगर आप धनिया की बुआई करने वाले हैं तो आप देसी धनिया की ही बुआई कर सकते हैं और हाइब्रिड धनिया की ही बुआई कर सकते हैं। अगर आप हाइब्रिड धनिया की बुआई करते हैं तो सात से आठ किलो प्रति एकड़ बीज लगेगा, लेकिन अगर आप देसी धनिया की बुआई करते हैं तो आपको आठ से लेकर के चौदह किलो तक का बीज लग सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो फसल है उसमें फंगस की समस्या ना आए, जड़ गलन ना लगे, कोई बीमारी ना लगे, तो अगर आप बुआई के पहले कुछ चीज़ें कर लेंगे तो आपको बाद में कोई समस्या नहीं आएगी। देखिए, सबसे पहले जो बात आती है जमाव प्रतिशत की। कई सारे किसान भाइयों की शिकायत होती है कि धनिया की बुआई तो कर देते हैं लेकिन उसका जमाव प्रतिशत सही नहीं होता है। जमाव प्रतिशत कैसे बढ़ाएँ? देखिए, जमाव प्रतिशत बढ़ाने के लिए सबसे पहले आप बीज को हाथ में लीजिए और उसको ऐसे मसल दीजिए, और जब उसको आप मसल देंगे तो उसके दो भाग हो जाएंगे। जैसे कि एक दाल होती है, चने की दाल होती है, उसमें दो भाग होते हैं, उसके बीज पत्र जो है वो खुल जाते हैं। अगर आप हल्के हाथ से धनिया को रगड़ देंगे तो उसके दो भाग हो जाएंगे। और उसके बाद किसान भाइयों उसको आप दस से बारह घंटे के लिए पानी में भिगो दीजिए। फिर उसको किसान भाइयों आप फफूंद नाशक से उपचारित कर लीजिए। चार से पाँच ग्राम आप फफूंद नाशक ले सकते हैं या फिर ट्राइकोडर्मा ले सकते हैं। अगर उससे आप बीज को उपचारित करके बुआई करेंगे तो आपका जमाव प्रतिशत है वो भी बढ़ जाएगा। और उसके साथ में किसान भाइयों कोई मिट्टी में जैसे रोग आ जाते हैं, फंगस हो गया, इन तरह की समस्याएं नहीं आएंगी। और बुआई के दस से पंद्रह दिन बाद आप एन पी के उन्नीस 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 ले लीजिए, एक किलो दो फिल्टर पानी मिला करके स्प्रे कर दीजिए। और जैसे ही आपको धनिया बीस से पच्चीस दिन की हो तो आप एक एकड़ में आठ से दस किलो यूरिया में ढाई सौ से तीन सौ ग्राम सूक्ष्म पोषक तत्व लेकर के उसको डाल दीजिए। जैसे ही तीस से पैंतीस दिन की होगी आपकी धनिया कटाई के लिए तैयार हो जाएगी। ज़मीन से एक सेंटीमीटर छोड़ करके अगर आप कटाई करेंगे तब आप काफ़ी अच्छा उत्पादन ले पाएंगे और एक बार बुआई करके आप चार से पाँच कटाई ले पाएंगे। हरी धनिया के अगर मैं उत्पादन की बात करूँ तो एक एकड़ में किसान भाइयों आपको लगभग 100 से 150 कुंटल तक का उत्पादन मिलेगा। और अब बात आती है अगर आप हाइब्रिड किस्में लगाते हैं तो आप कौन सी किस्मों का चुनाव करें जो कि आपको काफ़ी अच्छा उत्पादन दे सकती हैं। किसान भाई, उनमें जो हमारी पहली किस्म है वो है नामधारी की सुरभि और जो दूसरी है वो है साइन कंपनी की रुचि। आप इन दोनों वैरायटी चुनाव कर सकते हैं या फिर आपके एरिया में जो किस्म अच्छा उत्पादन देती है आप उसका चुनाव कर सकते हैं। जो हमारी अगली फसल है वो है पालक की खेती। जी हाँ, October-November और दिसंबर के महीने में पालक का भी रेट उतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन अगर आप अपने खेत में लगाते हैं और 4 से 5 कटाई करते हैं तो कम लागत में आप यहाँ से काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ कौन सी किस्म का चुनाव करें तो आप एडवांटा कंपनी की मुलायम पालक का चुनाव कर सकते हैं। और अगर आप बुआई के समय कुछ सावधानियाँ रखेंगे तो कोई रोग और समस्या नहीं आएगी। सबसे पहले देखिए, बीज को आप 8 से 10 घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे तो जमाव प्रतिशत जो है वो बढ़ जाता है। सूखे बीज की बुआई की तो उसमें 20 से 25% जो बीज है वो जमाव नहीं कर पाते हैं, लेकिन अगर आप बीज को भिगो करके बुआई करेंगे तो जमाव काफ़ी अच्छा होता है। और मिट्टी में फंगस और बीमारियां होती हैं, उनसे बचने के लिए आप क्या करें, उनसे बचने के लिए आप कार्बेंडाजिम ले लीजिए 3 से 5 ग्राम और उसमें 1 किलो बीज को आप उपचारित करके छाया में सुखा करके बुआई करेंगे तो यह समस्या नहीं आएगी। और अब बात आती है खाद किस तरीके से दें। देखिए, बुआई के समय आप डीएपी, यूरिया और पोटाश डालिए। अगर आपने अपनी पहली फसल में पोटाश डाला हुआ है तो आप इस बार पोटाश मत डालिए। एक एकड़ में 30 से 35 किलो डीएपी और उसके साथ में किसान भैया 15 से 20 किलो यूरिया डाल करके आप बुआई कर सकते हैं। और एक बार बुआई करके आप इससे 4 से 5 कटाई भी ले सकते हैं। तीसरी फसल है वो है मेथी की खेती। जी हाँ, अगर आप इस समय मेथी साग की खेती करते हैं तो एक बार बुआई करके आप 4 से 5 कटाई ले सकते हैं। और मेथी एक ऐसी फसल है, एक बार आपने अच्छे से बुआई कर दी और रुपए भी बेच पाते हैं, यानी 10 से 15 रुपये किलो भी बेच पाते हैं, फिर भी आप यहाँ से काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अब बात आती है कौन सी किस्म का चुनाव करें और किस विधि से बुआई करें। तो देखिए, आप मेथी की खेती के लिए किसान भाइयों आप साइन कंपनी की केसर वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं, ये इसके लिए काफ़ी अच्छी वैरायटी होती है। अब बात आती है बुआई का सही तरीका क्या है। देखिए, बुआई के समय सबसे पहले आप बीज को पानी में भिगो दीजिए। पानी भिगोने से जमा प्रतिशत है वो भी बढ़ जाएगा। और अगर आप फफूंदनाशक से उपचारित करके बोएंगे तो इसमें कोई समस्या नहीं आएगी। अगर मैं बात करूं कि मेथी की फसल में कौन-कौन सी समस्याएं आती हैं, तो मेथी की फसल में आपको दो समस्याएं प्रमुख रूप से देखने को मिलती हैं। पहली है जड़ गलन और उसके बाद है पत्ते पे आने वाली बीमारी। अगर जड़ गलन आपकी फसल में लग गया तो आपकी फसल को पहले से ही वो बर्बाद कर देगा। और अगर पत्ते पे बीमारी आ गई, धब्बे बन गए, तो क्योंकि साग की फसल है तो मार्केट में वैसे भी कोई वैल्यू नहीं मिलती है। तो इन दोनों से कैसे बचें? देखिए, अगर आप ट्राइकोडर्मा या फिर फफूंदनाशक से बीज को उपचारित करके बुआई करेंगे तो जड़ गलन की समस्या नहीं आएगी। और अगर आप बेड बना देंगे, अगर आपके खेत में पानी रुकने की समस्या है तो आप बेड भी बना सकते हैं। और जो पत्ते पे रोग आते हैं उनसे कैसे बचें? देखिए, उसके लिए किसान भाइयों आप दो चीज़ें कर सकते हैं। पहला, जैसे मैंने कहा बीज को उपचारित करके बोएं, और दूसरा जो है वो फफूंदनाशक का समय समय पे स्प्रे। पहली बार 15 दिन के अवस्था पे स्प्रे करें और दूसरी बार कटाई से पहले आप 25 दिन पे स्प्रे करें, क्योंकि 25 दिन पे कटाई शुरू हो जाती है। और हर कटाई के बाद आप हल्की यूरिया और एक फफूंदनाशक का स्प्रे करते रहेंगे तो ये समस्या नहीं आएगी।
और मेथी एक ऐसी फसल है, अगर आप इसकी हरी मेथी लेना चाहते हैं तो एक एकड़ में आपको लगभग डेढ़ सौ क्विंटल तक का उत्पादन देखने को मिलता है। और लागत इसमें आपको एक एकड़ में दस से पंद्रह हज़ार रुपये की आती है और इससे आप चार से पाँच कटाई लेकर के काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इसमें आपको एक चीज़ का और भी ध्यान देना होगा कि आप ऐसी किस्म का चुनाव करें जो कि किसान भाइयों जिसमें फूल देरी से आते हों। क्यों कोई भी आप चाहे पालक ले लीजिए, चाहे धनिया ले लीजिए, चाहे आप मेथी ले रहे हैं, इनमें किसान भाई आपको ध्यान ये देना होगा कि अगर फूल देरी से आते हैं तभी आप इससे अच्छा उत्पादन ले पाएंगे और ज़्यादातर कटाई ले पाएंगे। जो हमारी चौथी फसल है वो है मूली की खेती। किसान भाइयों जी हाँ, अगर आप इसमें मूली की खेती करते हैं फिर भी आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि इसमें आपको कौन सी मूली की चुनाव करना चाहिए तो किसान भाइयों इस समय आप सिजेंटा की आइवरी व्हाइट वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी किस्म होती है और यह किस्म 40 से 45 दिन के अंदर पक करके तैयार हो जाती है, यानी कटाई के लिए तैयार हो जाती है। और इसकी जो सबसे खास बात है, अगर जो फसल है मूली की फसल तैयार हो गई और आपने उसकी कटाई नहीं की तो 10 से 15 दिन तक वो बिल्कुल सेम उसी स्टेज पर रुकी रहेगी, इसलिए आपको ये वैरायटी लगानी चाहिए। बुआई के पहले किसान भाइयों अगर आप बीज उपचारित करके बोएंगे और समय समय फफूंदनाशक का स्प्रे करेंगे तो मूली की फसल से भी काफ़ी अच्छा उत्पादन आप ले पाएंगे। मूली के खेत की तैयारी के समय आपको दो तीन चीज़ों का ख्याल रखना होगा। कच्चा गोबर न डालें, अगर गोबर की खाद आप डाल रहे हैं तो अच्छे तरीके से सड़ी हुई होनी चाहिए। अगर आपकी गोबर की खाद सड़ी हुई नहीं है तो वो आपकी जड़ को ख़राब कर सकती है। और ऐसी मिट्टी में ना करें जहाँ कंकड़ पत्थर हो, वहाँ पे मूली की खेती ना करें, क्योंकि जड़ का प्रॉपर विकास नहीं हो पाता है। और अब हम उन दो ऐसी सब्जियों के बारे में बात करते हैं जिनको अगर आप इस समय लगाते हैं तो आप काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा पाएंगे। देखिए, आपने कई बार देखा होगा कि जनवरी के महीने में, फरवरी के महीने में जो तरबूज और खरबूजा होता है उसकी मार्केट में वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर आप इस समय तरबूज और खरबूजा लगाते हैं तब जब आपकी फसल तैयार होगी उस समय मार्केट में ज़्यादा होगी नहीं, डिमांड ज़्यादा होगी और सप्लाई कम होगी, तो उसका आप काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो इस समय अगर आप बुआई करने जा रहे हैं तो आपको दो से तीन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। देखिए, आपको स्प्रे भी करने पड़ेंगे, फल का समय समय पे स्प्रे करना होगा और कीटों का भी स्प्रे करना पड़ेगा। कोई भी फसल अगर आप समय से पहले लगाते हैं तो आपको ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत पड़ती है। और अगर मैं बात करूं किसान भाइयों की आपको कौन-कौन सी वैरायटी इस समय लगा सकते हैं, तो आप सागर तरबूज लगा सकते हैं और मधु राजा खरबूजा लगा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी किस्में होती हैं। यहाँ पे आपको एक ध्यान और देना है, अगर आप खरबूजा लगा रहे हैं तो आप धारी वाली किस्में लगाएं और अगर आप तरबूज लगा रहे हैं तो आप हरा तरबूज लगाएं जिसमें कि धारियाँ नहीं होती हैं। इनका मार्केट में काफ़ी अच्छा रेट देखने को मिलेगा। और अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा मुनाफा कमाना है और ज़्यादा खेत में लगाना है तो आप खरबूजा दोनों तरह का लगा सकते हैं, चितकबरा भी लगा सकते हैं, धारी वाला भी लगा सकते हैं। तरबूज आप धारी वाला और हरा दोनों लगा सकते हैं। अगर आप इस तरीके से खेती करेंगे तो आप काफ़ी अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाई, इसके अलावा तरबूज और खरबूज के अलावा आप खीरा लगा सकते हैं, ककड़ी लगा सकते हैं और भिंडी की फसल भी इस समय लगा करके काफ़ी अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।